हेलो दोस्तों, my dish channel पे आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आप एक iPhone यूज़र है, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास कोई iPhone है और आप जो है iPhone को अनलॉक करना चाहते हैं, लॉक हो गया है, तो ये वीडियो स्पेशली आप ही के लिए है। जैसे कि देख सकते हैं कि हमारे पास बिल्कुल ब्रांड न्यू iPhone है। ये जो iPhone है ये आपका 15 प्रो है। जी हाँ दोस्तों, 15 प्रो ये हैंडसेट है। लेकिन अगर आपके पास कोई भी iPhone हो, iPhone 11, 12, 13, 13 प्रो, 14, 14 प्रो, 15, कोई भी iPhone अगर आप यूज़ करते हैं और आपका जो iPhone है वो अनलॉक नहीं हो रहा है, लॉक हो गया है, आप जब भी अपने iPhone को अनलॉक करते हैं, स्वैप अप करते हैं, तो आपसे फेस आईडी डिटेक्ट नहीं हो रहा है, इंटर पासकोड का ऑप्शन आपसे मांगा जा रहा है। कुछ इस तरीके से इंटर पासकोड का ऑप्शन अगर आपसे ही मांगा जा रहा है तो ये वीडियो आप ही के लिए है। आज के इस वीडियो में हम आपको यही सिखाएंगे कि कैसे आप किसी भी, जी हाँ दोस्तों, किसी भी iPhone को अनलॉक कर सकते हैं विदाउट पासकोड। पासकोड आपको यहाँ पे नहीं डालना है। जी हाँ दोस्तों, सारा प्रोसेस हम आपको सिखाएंगे कैसे क्या होगा, सब चीज़ बताएंगे, इस वीडियो में बने रहिएगा। और हाँ, अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो स्पेशली नए लोग हमें ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। आपके पास iPhone 6 क्यों ना हो, 6s, 7, कोई भी iPhone हो, iPhone x कोई भी हो, कोई भी iPhone हम यहाँ पे इस मेथड के थ्रू अनलॉक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, स्वैप अप करना है। अगर फेस आईडी वाला ऑप्शन है तो फेस आईडी आपका डिटेक्ट नहीं हो रहा होगा ऐसे सिचुएशन में। नीचे इमरजेंसी का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, तो आप अपने फ़ोन में इमरजेंसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। देखिए 2 से 3 मिनट का वीडियो होने वाला है। इस वीडियो में हम आपको यही सिखाएंगे कि how to unlock any iPhone model. जी हाँ दोस्तों, कोई भी iPhone को आप अनलॉक कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक स्पेशल कोड मैं आपको दूंगा। इस कोड की मदद से आप जो है अपने किसी भी iPhone को अनलॉक कर सकते हैं। ध्यान से देखिए इस कोड को मैं थोड़ा जूम कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे ये कोड। ये कोड को आप लिख लीजिए। लिखने के बाद देख दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नीचे में कॉलिंग का ऑप्शन है। आपको इस कॉलिंग वाले ऑप्शन पे इस तरीके से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको error performing request unknown error का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। जी हाँ दोस्तों, ये आपके iPhone में जरूर दिखाई देगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इस ऑप्शन को डिसमिस कर लेना है। वापस से वही कोड आएगा, आपको यहाँ पे सेवन फोर को अब हटा के सिर्फ स्टार हैज वाले ऑप्शन को इस तरीके से यहाँ पे रखना है। जब आप इस ऑप्शन को ऐसे रखेंगे तो आपको यहाँ पे क्या करना है, कॉलिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कॉलिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर से वही मैसेज आएगा। अब आपको यहाँ पे डिसमिस करना है। सेम अब यहाँ पे हैज को हटा के स्टार को रख के आपको क्या करना है, 712 और हैज पे क्लिक करना है। ध्यान दीजिए 721 और हैज पे क्लिक करके आपको कॉल कर लेना है। कॉल करते ही वैसे ही डिसमिस का ऑप्शन आएगा, लेकिन जब आप अब डिसमिस से हटेंगे तो यहाँ पे प्लीज़ वेट का एक और ऑप्शन आपको यहाँ पे अभी दिखाई दे रहा होगा। तो ये आपके फ़ोन के ऊपर डिपेंड करता है कि ये कितना टाइम तक ये प्लीज़ वेट वाले ऑप्शन में जाएगा। तो आपको यहाँ पे कुछ सेकंड के लिए, कुछ टाइम के लिए आपको यहाँ पे वेट करना पड़ सकता है। ये अब हमारा प्रोसेस में हो रहा है। तो दोस्तों ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें, क्योंकि हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो देखिए दोस्तों, अभी यहाँ पे फिलहाल प्लीज़ वेट वाला ऑप्शन आ रहा है, तो आप इसको थोड़ा आठ दस सेकेंड के लिए इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अब जब ये ऐसा होने लगे तो आप क्या कर सकते हैं कि कुछ ही सेकंड बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से ये स्वैप अप वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। ये देखिए स्वैप अप वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और जब आप अब स्वैप कीजिएगा तो आपको यकीन नहीं होगा कि आपका iPhone विदाउट पासकोड अनलॉक हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल लाइव, आप देख के दंग रह जाएंगे। यकीन मानिए सर्विस सेंटर वाले हमें बहुत ही बेवकूफ़ बनाते हैं iPhone को लेकर के, तो आप इस भ्रम में मत रहिएगा। जो लोग हमारे वीडियो को देख के सीखते हैं, आप लोगों से बस एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई भी दिक्कत हो, परेशानी हो, बेझिझक आप हमें कमेंट कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो बिल्कुल कमेंट कीजिए, हम उसका जोर जवाब देंगे। और एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि जो भी लोग iPhone लेते हैं वो हमारे वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग जानकारी आप लोगों के लिए लाते रहते हैं दोस्तों।